Hare Krishna Hare Krishna, welcome you all in the class. आज की क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज आज बहुत ही अच्छा दिन है, आज एकादशी है, आंवले का एकादशी। आज के दिन भगवान को आंवला जो है वो भोग लगाना चाहिए। It is very auspicious. भगवान को आंवले का मुरब्बा है, कैंडी है, चटनी है, something you can make and just serve. नहीं तो फुल आंवला भी चढ़ा सकता है। तो इस तरह से हम भगवान के प्लेजर के लिए काम कर सकते हैं। तो आंवला चढ़ाने के पीछे रीजन क्या होता है? Amla is a very auspicious food, है ना, and very good for health also. So भगवान से कनेक्ट होने का मतलब है भगवान की हर चीजों से कनेक्ट होना, है ना। तो जैसे ट्रीज होते हैं, तो ट्रीज भी कई प्रकार के होते हैं, सतोगुणी होते हैं, रजोगुणी होते हैं, तमोगुणी होते हैं, राइट। तो जो आंवला है ये सतोगुणी ट्री है, you know, and it's full of benediction, बहुत अच्छा है। इवन आंवले के पेड़ के नीचे बैठ के आज के दिन जो है वो प्रसाद खाया जाता है <clears throat> जहाँ जहाँ आंवले के वृक्ष होते हैं। इसका क्या मतलब है? हमें आंवले के वृक्ष लगाने चाहिए, है ना। नीम के वृक्ष, आंवले के वृक्ष, it's very good. <clears throat> और कुछ पेड़ जो होते हैं सात्विक होते हैं, सतोगुण उत्पन्न करते हैं, तो उनके आसपास रहने से भी हम सतोगुण उत्पन्न कर सकते हैं। तो ये सब जो लिंक है ये कैसे समझ में आता है? जब हम भक्ति में आते हैं, है ना, संबंध ज्ञान के तहत। तो आइए जो है इस दिन हम भगवान से प्रार्थना करते हैं कि आज बहुत ही ऑस्पिशियस डे है और बहुत ही सुंदर ग्रंथ हम पढ़ रहे हैं, मनः शिक्षा, श्रील रूप गोस्वामी के द्वारा ये भी रचित है, श्री मनः शिक्षा। तो उसके आज हम फिफ्थ वर्स को आगे देखेंगे, एक बार फिर से पढ़ेंगे और उसको समझेंगे, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्स है, है ना। तो होप आप सबको भी अच्छा लगेगा, ठीक है। नमो विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। प्रेम से कहो जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। ग्रंथराज श्री मनः शिक्षा की जय। निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। सचेष्ट कष्ट प्रद विकिट पाशाली भीरः प्रकाम्य कामादि प्रकट पथ पाति व्यक्ति करे गले बत्वहन्ये अमिति बकभी द्वित्ववत्करं गणे कुरु त्वं जानवती स यथा त्वां मन इति, ऐसे बोले। तो इसमें क्या बता रहे हैं, जो फिफ्थ श्लोक है इसमें बता रहे हैं। अपने पहले वाले श्लोक में आपको याद है, फोर्थ श्लोक में क्या बोला था, ऑब्स्टिकल्स बताए थे कि हमें किसकी कामना नहीं करनी चाहिए, डिजायर्स किसके नहीं करने चाहिए, एनीथिंग,
मुक्ति की कामना नहीं करनी चाहिए।
हाँ, मुक्ति की कामना नहीं करनी चाहिए, और प्रजल्प नहीं करना चाहिए, असत व्रत नहीं करना चाहिए, प्रजल्प नहीं करना चाहिए, मुक्ति की कामना नहीं करनी चाहिए, और नारायण, लक्ष्मीपति नारायण की को भी की भी डिजायर नहीं करनी चाहिए।
प्रजल्प नहीं करना चाहिए।
और क्या डिजायर करनी चाहिए, व्रज में जो राधा कृष्ण है उनके चरण कमलों की जो है भक्ति करने के लिए बोलते हैं। तो ये इसका मतलब क्या है कि ये ऑब्स्टिकल थे, है ना, भक्ति करने में ये चीजें ऑब्स्टिकल थी। तो कुछ ऑब्स्टिकल जो होते हैं वो ग्रॉस होते हैं, यानी स्थूल रूप से होते हैं, और कुछ बाधाएं जो होती हैं वो सटल होती हैं, यानी सूक्ष्म होती है। तो फोर्थ वर्स में बताया गया कि कुछ बाधाएं जो होती हैं जो ग्रॉस होती है, जो है ना स्थूल रूप से हम देख सकते हैं, इन बाधाओं पर हम वर्क कर सकते हैं और इस पर रिजल्ट भी मिलता है। लेकिन अभी जो फिफ्थ श्लोक है इसमें कौन सी बाधाओं के बारे में बात करें, काम के बारे में बता रहे हैं, और काम के पूरी गैंग पार्टी की बात कर रहे हैं, है ना, काम, क्रोध, मोह, मद, मत्सर्य। तो काम जो है वो दिखाई नहीं देता, ये सटल होता है, और इसी तरह बाकी चीजें भी जो होती हैं वो सटल होती है, है ना, यानी सूक्ष्म रूप में होती है। तो इन पर विजय प्राप्त करना या इनको रिकॉग्नाइज कर पाना कि ये हमारे जो है बाधा है, ये बहुत ही ज्यादा जो है वो बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट काम। इसके लिए एक्सपर्ट आईज होनी चाहिए, समझ में आ रहा है। इसलिए रघुनाथ दास गोस्वामी हमें सचेत कर रहे हैं, है ना, कि हम एटलीस्ट ज्ञान के माध्यम से पहले समझें, फिर उसके बाद जो वैष्णव के साथ रहने पर हम कर सकते हैं। तो ठीक है, इसका जो मीनिंग है थोड़ा पढ़िए।
हे मन, जीवन पथ में सहसा आक्रमण करने वाले काम, क्रोध आदि दस्यु गण दस्युगण अपनी कुचेश कुचेष्टा रूपी कष्टप्रद भयंकर रस्सियों द्वारा मनमाने ढंग से गले को बांधकर मुझे जान से मार रहे हैं। ऐसा कहकर रोते रोते बड़े कातर स्वर से बकासुर को मारने वाले श्री कृष्ण के भक्ति मार्ग के रक्षक, महाबलशाली एवं दयालु भक्तों को पुकारो। वे तुम्हारी करुण पुकार सुनकर अवश्य ही रक्षा करेंगे।
हम्म, तो ये जो वर्स है इसमें कुछ शब्द, एक मिनट श्लोका दिखाइए, कुछ शब्द जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, तो ये बार बार आएंगे, इसको आप समझाएंगे, जो हमारे जो वैष्णवगण है वो भी समझाएंगे। असत चेष्टा, है ना, फिर देखो कष्ट पद के बाद है विकट, विकट पाशाली।
फिर उसके बाद सेकेंड लाइन में देखिए लास्ट वर्ड, कामादि प्रकट पथपाती व्यति करे, व्ययति करे। व्ययति करे का मतलब होता है लुटेरे, है ना। फिर उसके बाद है कि आ, बक भी द्व, है ना, बकासुर का वध करने वाले, वत्क्रम गणे, बकासुर का वध करने वाले वत्क्रम गणे, बकावीर वत कमप गणे। Like these of devotee of Krishna, the killer of Bakasur, ठीक है ना। तो ये सब शब्द जो है बहुत, फिर लास्ट लाइन है फुतकारा, है ना। हमें फुसफुसाना नहीं, भगवान मुझे बचा लो, बहुत बहुत दिक्कत में, चिल्लाना है, फुफकार करनी है, चित्कार करनी है, पूरे हृदय से तेज से पुकारना है। क्यों? क्योंकि बहुत बड़े प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं, मरने जा रहे हैं, मर जाएँगे। तो वो जो चित्कार होती है वो चिल्लाना है, है ना। It is very important word, फुटकारा। तो इसलिए यहाँ पे बता रहे हैं कि इस श्लोक में कि ये जो कुछ चीजें हैं जैसे काम, है ना, तो काम जो है ये जो है ये सटल है, सूक्ष्म रूप से हमारे अंदर रहता है और ये जो है जल्दी रिकॉग्नाइज नहीं होता है ना। क्यों? क्योंकि इसके साथ जो और लोग रहते हैं ये पूरी तरह हमारी जो चेतना है उसको ढक देते हैं, है ना। वो क्या, कौन कौन है? काम के साथ क्रोध, मोह, फिर मद आता है, फिर मत्सर आता है, है ना। तो ये सारे लोग मिलकर क्या करते हैं, हमें पता नहीं लगने देते कि क्या हो रहा है हमारे साथ, है ना। तो जैसे हम देखते हैं कि हमको क्या लगता है, हमारा ये शरीर बहुत इम्पोर्टेंट है, इसलिए हम दिन भर अपने शरीर की केयर करते हैं, ये करते हैं, है ना। लेकिन सच्चाई है कि शरीर ही हमारे बंधन का कारण है, है ना। फिर हम किसकी केयर करते हैं? हम अपने परिवारजनों की केयर, हमारे पुत्र होते हैं, पति होते हैं, पुत्री होती हैं, है ना, सगे संबंधी होते हैं, इनको क्या समझते हैं, ये मेरे अपने हैं, है ना। फिर इनके लिए कैसा हम वर्क करते हैं, मतलब बहुत हार्ड वर्क करते हैं इनके लिए, पूरे अटेंशन और लव के साथ, हम्म, क्योंकि लगता है ये हमारे हैं। लेकिन इनको थीव्स कहा गया है, चोर है। <laughs> शास्त्र इनको थीव्स कहते हैं। क्यों थीव्स कहते हैं? क्योंकि ये क्या करते हैं, भक्ति के लिए हमारा समय चुरा लेते हैं। ये जैसे जो हमारी माँ है, बाप है, है ना, हमारे जो भाई है, बहन है, पुत्र है, पति है, है ना, वो हम हमको क्या समझते हैं कि ये मेरे अपने हैं और इनके लिए हम बहुत एफर्ट करते हैं, है ना। और फिर ज्ञान नहीं होने के कारण हम इन्हीं के साथ आसक्त रहते हैं और पुनरपि जननम पुनरपि मरणम करते हैं। एक्चुअली ये हमारे लिए थीव्स हैं, है ना। अब जैसे पत्नी है, पति के पॉकेट से पैसे निकाल लेती है, तो पति बोलता है भाई मेरा जो पैसा है वो तुमने निकाला? तो वो हंस के कहती है हाँ हाँ वो मैंने ले लिया, मुझे एक बड़ी साड़ी खरीदनी थी तो मैंने आपके पॉकेट से निकाल लिया। तो पति कहता है अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, तो मैं साड़ी नहीं थी कोई बात नहीं, लेकिन बता के लिया करो। जबकि उसकी गाड़ी कमाई गई है, एनर्जी गई है, लेकिन क्योंकि वो उसको बहुत प्रिय है पत्नी, इसलिए वो उसके लिए देख रहा है कि वो थीफ है, फिर भी उसको डिनाई कर, है ना। उसी तरह से हम सोचते हैं ये हमारा पुत्र है, ये हमारे बहुत बेनिफिट करेगा, ये हमारी पुत्री है, हमारे बहुत बेनिफिट करती है। तो आप इन्हीं में फंस कर आप अपनी आध्यात्मिक भक्ति है वो नहीं कर पाते, है ना। ये माता है, ये हमारी बहुत बेनिफिट करने वाली है, तो क्या करना चाहिए? कि आसक्ति बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए, आसक्ति रखनी चाहिए लेकिन ड्यूटी की तरह। लेकिन हम पूरी आसक्ति रखते हैं, है ना। कैसे आसक्ति रखते हैं कि हम अपनी आध्यात्मिक जो क्रियाएं हैं उनको छोड़ देते हैं इनके लिए। तो ये हमारे मित्र हैं कि शत्रु हैं? मित्र वो व्यक्ति है जो हमें हमारी जो सिचुएशन है, जो स्वरूपगत स्थिति है, उसको प्राप्त करने में मदद करे। लेकिन ये लोग तो उल्टा चलते हैं। तो शास्त्र पढ़ना चाहिए, तो कैसा कर्तव्य रखना चाहिए? जो जो ये जो तीव्र रति है या प्रेम है, इसके जो ऑब्जेक्ट है वो है कृष्ण। लेकिन हम उल्टा करते हैं, है ना। हम इनमें रति रखते हैं और ड्यूटी कृष्ण के साथ निभाते हैं। भाई सुबह हो गई, हाँ माला कर लो, दोपहर हो गई भगवान को भोग लगा दो, ये हो गया भगवान के भोग कर लो, कर रहे हैं ना यही सब। हम ड्यूटीफुल काम भगवान के साथ करते हैं और आसक्ति इधर करते हैं। हम यहाँ के हिसाब से भगवान को एडजस्ट करते हैं, जबकि प्रेम में भगवान के हिसाब से हमें एडजस्ट करना चाहिए। आज ये है तो हम ये नहीं करेंगे, आज ये है तो हम ये नहीं करेंगे, इसीलिए हमारी सतत भक्ति नहीं हो पाती। लेकिन जो सतत भक्ति करते हो देखिए कैसे हर चीज मैनेज करते हैं, क्योंकि ये भक्ति की इम्पोर्टेंट को समझते हैं, भक्तों के संग को समझते हैं। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो ये सब बातें अभी आएंगी और अच्छे से आप लोग समझेंगे। तो ये इसमें बताया जा रहा है। तो अभी जो भक्ति विनोद ठाकुर हैं वो भी भजन दर्पण में इनको काफी अच्छे से एक्सप्लेन करें। तो पहला शब्द है कामाधि प्रकट पथ पाति व्यतिकरः, है ना, कामादि प्रकट पथ। तो ये जो असत चेष्ट कष्टप्रद विकट पाशाली भीरी, कि ये जो असत चेष्टा है ये कष्टप्रद है और विकट पाशाली, ऊपर श्लोका दिखा, विकट पाशाली जो है इसका मतलब है, फर्स्ट लाइन देखिए, विकट पाशाली मतलब ऐसा जबरदस्त ड्रेथफुल फंदा है इनका कि ये हमें मृत्यु के पास लेके चले जाते काम, और हमें पता ही नहीं चल रहा, और हम इन्हीं को पोषण कर रहे हैं। इसी काम को बार बार कैसे ये जो है उत्पन्न होगा, इन्हीं का हम पोषण कर रहे हैं। तो अज्ञानता होने के कारण जो चीजें घातक हैं हम उन्हीं को पानी डाल रहे हैं, और जो चीजें हमें निकालने वाली हैं उनके प्रति हम समय नहीं दे पाते, सुनकर भी ठीक से सुनते नहीं है, अटेंटिव नहीं होते हैं। जबकि जो व्यक्ति बाहर निकाल रहा है उसके प्रति कितना निष्ठा से रखना चाहिए और बाकी चीजें एडजस्ट करनी चाहिए, लेकिन हम करते अलग हैं। तो हमारे ये छह शत्रु हैं जो कि सूक्ष्म रूप में रहते हैं। काम इनमें हेड है और उसके साथ साथ ये बाकी लोग क्रोध, लोभ, इसके साथ मोह आता है, मद आता है और मत्सर आता है। तो परस्पर मिलित होकर दस्यु वृत्ति से ये कैसे होते हैं, लुटेरे होते हैं, है ना। व्यति करे, व्यति करे, लास्ट वर्ड है, व्यति करे, कामादि प्रकट पथ पाती व्यति करे। व्यति कर ले मतलब लुटेरा होता है, व्यति को लूट लेता है, है ना। श्रीमद् भगवत गीता में भी भगवान ने दूसरे जो अध्याय है उसमें 62 और 63 वर्स में इसको एक्सप्लेन किया है, है ना। कोई पढ़ेगा इसको श्लोका? सब जानते हैं, ये हम ना पढ़ो।
ध्यायतो विषयान् पुंसः सङ्गस्तेषुपजायते सङ्गात् सञ्जायते कामः कामात् क्रोधोऽभिजायते क्रोधात् भवति सम्मोहः सम्मोहात् स्मृतिविभ्रमः स्मृतिभ्रंशात् बुद्धिनाशो बुद्धिनाशात् प्रणश्यति। Two point six three.
हम्म, तो काम कैसे आता है? तो प्र-, प्रभु जी अपनी वाइफ को हम डिवोटी बना देते हैं <laughs> या हम लोग जैसे स्त्री हैं तो प्रभु जी हम अपने पति को डिवोटी बना देते हैं, तो फिर तो फिर आसक्ति कर सकते हैं। <laughs> अपने बेटे को, अपनी बे-, बेटी को डिवोटी बना देंगे तो फिर बता रहे हैं कि बंधन ही है, चाहे डिवोटी भी बना दीजिए, आपके लिए सदैव दुख का ही रहेंगे, इसीलिए इसको दुखालय कहा गया है। आपके लिए वो दुख क्रिएट करेंगे, तो हो सकता है बाकी के लिए ना करें, लेकिन ये दुखालय है। यही तो भगवान की अरेंजमेंट है। क्लियर हो रही है बात? बात समझ में आ रही है? तो जब हमें ये पता चल जाएगा, ये जब आपको नॉलेज हो जाए कि ये मेडिसिन जो है जो हम खा रहे हैं एक्चुअल में ये अंदर जाके हमें काफी प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और बहुत ज्यादा हमारा जो है, जो चीजों को जो है डिफेक्ट भी कर सकता है, तो हम क्या करेंगे फिर? उस मेडिसिन को लेंगे?
बंद कर देंगे, है ना। लेकिन जब तक नॉलेज नहीं था, डॉक्टर बोला it is very good for your health, तो क्या करते हैं हम, बड़े नियम से खाते हैं उसको। <laughs> उसी तरह से जब तक हमें भगवान की भक्ति नहीं प्राप्त होती है तब तक हम क्या सोचते हैं, जो चीजें बंधन का कारण है उनके प्रति मोह रखते हैं, और जो हमें बंधन मुक्त करके सुख और शाश्वत लाइफ प्रदान करने वाली है उनके प्रति हम इतना इंटेंस रति नहीं रखते। Prem Manjari, you want to say something? Raised your hand.
माता जी जैसे हमारी इच्छा क्या होता है ना कि जैसे पूरा परिवार ही भक्त बन जाए ताकि हमारा एटमॉस्फेयर हमारे को भक्ति की क्रियाएं करने में आसानी हो, है ना।
हम्म।
इसीलिए भी हमारी इच्छा होती है, सेल्फिश तो है कि आसपास के लोग थोड़े से बेटर हो जाएंगे तो हमारी अपनी भक्ति की क्रियाएं बेटर हो जाएंगी। तो उस केस में
जो कनिष्ठ अधिकारी है वो ऐसा सोचता है, जो कनिष्ठ अधिकारी वो ऐसा सोचता है।
ओके
क्यों? क्योंकि उसका जो लेवल है वो सेंस ग्रेटिफिकेशन है। वो सबको लेकर घर में बैठकर भक्ति वृक्ष चलाना चाहता है। वो बाहर भोगना बंद कर दिया है, अब भक्ति वृक्ष के नाम पर सूक्ष्म भोग कर रहा है। Pure bhakti, this is not pure bhakti.
नहीं, जैसे माता जी जैसे हम लोगों को आ, बैठे हैं घर पे, है ना, तो यहाँ गाना बजेगा, ठीक है, बाहर से खाना आएगा, फिर जाना भी।
बचेगा भी, जैसे कि कहने का मतलब क्या है हमारे लिए, हमारा जो ये पहले तो बाकी रिलेशन तो छोड़ दीजिए, ये शरीर ही बंधन है, वी हैव टू अंडरस्टैंड। पहले वो सब छोड़ दीजिए, वो तो बहुत बात की बात है। First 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 knowledge is क्या है, हमें ये समझो कि ये जो बॉडी है इसको जो मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं, समझ रहे हो, किस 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 प्राइस पर, भक्ति के प्राइस पर। भक्ति करने के लिए टाइम नहीं है, लेकिन शरीर मेंटेन करने के लिए टाइम पता नहीं कहां से निकला है ना। देखो, इस शरीर के प्रति जो लगाव है इसको मेंटेन करने के लिए, इसकी एग्जिस्टेंस बनाए रखने के लिए हम कितना कुछ करते हैं कि उसके लिए आध्यात्मिक टाइम नहीं। कैसे? तो ये थोड़ी कि मेकअप करा करने के लिए हम कह रहे हैं, मतलब कितना भय है इसको छोड़ देना, इस शरीर को छोड़ देने का कितना भय है। इस भय के कारण ही तो सबसे हम अट्रैक्शन और आश्रय ढूंढ रहे हैं। अगर आपका भय खत्म हो जाए कि मैं I am not this body, अगर रियलाइज्ड हो जाए ये चीज कि I am not this body, I belong to Krishna, भय नहीं रहेगा। अगर हमें पता चल जाए मरने वाले हैं, अभी देखो हालत, पता चल जाएगा कितने अटैचमेंट है हमारी। <laughs> समझ रहे? तो बात ये है, शास्त्र हमें समझा रहे हैं कि हमारे जो बॉडी है और बॉडी से रिलेटेड जो लोग हैं ये मेरे लिए बंधन का ही कारण है। लेकिन हम क्या बोलते हैं, आ, हाँ वो तो ठीक है, आ, हम इनको डिवोटी बना देंगे।
तो फिर क्या हम सोचते हैं, अ, मतलब हम तो कभी भी भक्ति से निकल जाएंगे, मतलब कभी भी हम माया से निकल, वी आर ऑलरेडी इन माया। ये सब कनिष्ठ अधिकारी के सब अरेंजमेंट्स होते हैं, जबकि भक्त जो होते हैं वो हमें ये अरेंजमेंट इसलिए करते हैं, ये डवटेल इसलिए कराते हैं ताकि हमें शुद्ध भक्ति डेवलप हो और हमारे अंदर वैराग्य आ जाए और भगवान के प्रति अटैचमेंट आ जाए। You understood? He want to create, we get out of this situation. लेकिन हम शुरू में नहीं कर सकते। That's why he say to dovetail. But dovetail is not the solution. Dovetail is the first step. But we take it as a solution. समझ रहे हैं? अब हम जब भी जितनी भी चीजें करेंगे, हम कैसे करेंगे, बिल्कुल प्योर भक्ति नहीं रहेगी हमारी। When we say something mine, then automatically other thing are next. आप समझ रहे हैं? जब तक हम कैटेगराइज में करेंगे किसी भी चीज, मेरा भक्ति वृक्ष है, ये मेरा घर है, ये मेरा शरीर है, ये when we me and mine है, it means your neglect next person. जब हर कुछ भगवान, ये समझना बहुत बहुत मुश्किल, इसलिए तो मुश्किल है ये सब समझना। इसके लिए शुद्ध भक्त लाइव होना चाहिए आपके पास, गुरु होना बहुत जरूरी है, वो भी लाइव गुरु होना चाहिए, लाइव अच्छे भक्त होना चाहिए जिनको अनुभव हो, है ना, तो वो चीजें होती है। लेकिन जो कनिष्ठ अधिकारी होता है उसको जो शुरू के इंस्ट्रक्शन को वो अल्टीमेट इंस्ट्रक्शन मान लेता है, वो हो रहा है कि एटलीस्ट, क्योंकि बिल्कुल कोई व्यक्ति लगा एकदम से कुछ को नहीं बोल सकते ना, आप समझ रहे हैं ये सब चीज। गेट योर आंसर? ओके,
हाँ, मतलब हम लोग एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे नहीं जाते, वहीं कंफर्टेबल हो जाते हैं।
हाँ, मतलब कहने का मतलब है वो स्टेप वाइज वो हमको एक तरह से निकालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम क्या समझ रहे हैं कि हम समझ रहे हैं this is the dovetailing is the last step, dovetailing is not last step, dovetailing is not the our goal, dovetailing is the first step. जब हम शुद्ध भक्त, आप देखो जब आप चैंटिंग, अच्छी चैंटिंग करने लगो, कुछ सालों बाद हमें कितनी चीजों से अपने आप वैराग्य होता है ना, शरीर से, रिलेशन से, एक समझ में आता है। वैराग्य का डजंट मीन कि we don't care anyone, we don't be away any sentiment to anyone, we have, but our real sentiment belong, this is the Krishna's property, I am Krishna's, Krishna property, and all things are Krishna's property. Then I take more care, but without any false attachment. Then real vairagya and real attachment will come.
माता जी, इसमें एक चीज भी आती, कई दफा हम लोग जैसे भक्ति कर रहे हैं, बच्चे हैं, तो बस ऊपर ऊपर का रह जाता है, तो क्या ये गलत हो रहा है? मैं ऊपर ऊपर से तो आप ऊपर ऊपर से दिखाते हैं, हाँ बेटे खाया, ये किया, ये किया, बट अंदर नहीं है।
क्या जी?
समहाउ मैं फील कर रही हूँ, मतलब उतना।
हाँ, that is the ignorance ना माता जी, that is Maya, that is काम. Kam is working on you. You think like that, but ऐसा है नहीं।
क्योंकि इन अटैचमेंट से कोई अपने प्रयास से बाहर निकल ही नहीं सकता। ये एक जन्म के नहीं है, ये पीछे कई जन्मों के बाद हमें एक्शन और रिएक्शन के रूप में रिलेशंस मिले हुए। वी थिंक, यही तो माया है। माया कहती है हम कभी भी, अभी आएगा इसमें बताएंगे, I think that I can leave it, I think I can any any way come over of it, and that is illusion. हमें यही तो लगता है ना, हम जब चाहे हम चाय छोड़ देंगे। किसी से पूछो चाय नहीं हम छोड़ सकते, करके दिखाओ,
माता जी छोड़ा नहीं जाता, ऑप्शन होते हुए भी नहीं छोड़ सकते।
नहीं नहीं होगा। आप देखो जिस चीज से एडिक्शन है आपकी, एक छोटा सा एग्जाम्पल ऐसा दे रहे हैं कि आप लोग सोच सकते हैं इन सब चीजों से।
हाँ। हाँ।
लेकिन जब भक्ति करते हैं तो पहले तो एक, एक, एक रिस्ट्रिक्शन रख, रखते हैं चाय से, है ना, चाय से रिस्ट्रिक्शन रखते हैं, नहीं नहीं करना है। फिर क्या भाई हमें आदत है तो थोड़ा सा हमें बल लगता है, लेकिन उसके बाद जब हमें अच्छा नेक्टर मिलने लगता है, आपकी गंध भी खत्म हो जाती है। पहले हम उसका ऑप्शन लेते हैं, ठीक है हर्बल टी लेंगे, फिर उसको है ना एक टाइम पर फिर हम हर्बल टी लेंगे, we, we replace it from the particular thing, it's okay. But if you, if you are doing bhakti nicely, what will happen when you raise your rasa, raso varjam rasopayasya, somehow you can connect great rasas with a good association. What will happen? Even y-, y-, your, your desire for taking tea, where it gone, you doesn't know. No? एक गंध भी खत्म हो जाती है ना। We don't take supplement also to nourish it. ऐसा होता है ना, कुछ लोग मीट खाते हैं तो सोयाबीन लेते हैं, कुछ लोग प्याज खाने की बहुत आती है, पत्ता गोभी यूज करते हैं। You understood the point? These are the things. तो सट धीरे धीरे जैसे जैसे भक्ति में जिन भी चीजों में हमें रस वर्जम होने लगता है तो हमें उसके, उस, उसकी जरूरत भी नहीं लगती है, उसके उसके सब, सब्स्टिट्यूट्स को भी भोगने की हैबिट नहीं लगती। ये क्लियर?
हाँ ठीक है माता जी। हाँ मतलब पहले तो Haldiram चले जाओ, वेजिटेरियन बना रहा है।
मतलब this is, this is, that, that's the Rupa Goswami said this is the real vairagya. That is युक्त वैराग्य। अब देखो चाय से हम नफरत नहीं करते हैं, बट वी डोंट वांट ना एक, एक रिलेशन। प्याज, प्याज मतलब आप समझ रहे हैं ना, ये ही फीलिंग हमारी हर चीज में डेवलप होगी। दैट इज रियल वैराग्य कि छिप के भी इच्छा नहीं। तो अभी आपको समझ में आई बात प्रेम मंजरी? I have, I think
माता जी मेरे को अ, एकदम क्लियर ये बात समझ में आई कि काम अपने प्रयास से नहीं जाता। यहाँ पे भी माया काम करी, हमें लग रहा हाँ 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 ये ना काम अपने प्रयास, क्योंकि सबसे टॉप मोस्ट है काम।
भी काम बहुत सूक्ष्म, इसको एक्सपर्ट गुरु पहचान सकते हैं, है ना। और इसका एकमात्र उपाय है जब हम भगवान की भक्ति करते हैं तभी ये काम प्रेम में परिणत हो जाता है, क्योंकि काम विकृत रूप है कृष्ण प्रेम का।
ये अटैचमेंट एक्चुअली कृष्ण का है, लेकिन ये अटैचमेंट खाली कहाँ चेंज हो गया है? काम रूप में हो गया है, कृष्ण को छोड़ने के कारण। क्लियर हो रहा है? तो कृष्ण प्रेम हमारे अंदर जो कि ऑलरेडी सुप्त अवस्था में है, तो वो उत्पन्न होने पर क्या होगा? हमारा कृष्ण प्रेम अपने आप होने पर काम जो है अपने आप पर-, परिणित हो जाएगा ना कृष्ण प्रेम में। क्लियर हो रहा है?
तो आ, आपने जैसे बताया, ठीक है, हम लोग अपने इल्यूजन्स में ही रहते हैं क्योंकि इल्यूजन भी एक पार्ट है काम का, ऐसे लगता है हाँ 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 हो गया सब ठीक चल रहा है, बट बहुत डिटेल में।
हम्म, आगे पढ़िए हिंदी में, जो काम आदि।
अर्थात अर्थात विषयों का चिंतन करने से उन विषयों में आसक्ति हो जाती है। आसक्ति से उन विषयों की कामना उत्पन्न होती है और कामना में विघ्न पड़ने से क्रोध उत्पन्न होता है। क्रोध से मूढ़ भाव उत्पन्न होता है। मूढ़ भाव से स्मृति में भ्रम हो जाता है। स्मृति में भ्रम हो जाने से बुद्धि अर्थात ज्ञान शक्ति का नाश हो जाता है और बुद्धि का नाश होने पर पुनः विषय भोग में निमग्न हो जाता है। इस प्रकार संसार चक्र में फंसकर दुख भोगने लग जाता है। श्री बलदेव विद्याभूषण उत्तरुक्त श्लोक में गीता भूषण भाष्य में कहते हैं, भगवान के श्री चरण कमल में चिंतन को लगाए बिना केवल ज्ञान, योग, तपस्या आदि द्वारा मन को निगृहित करना, काम क्रोधादि अनर्थों से छुटकारा पाना सर्वथा असंभव है। रूप, रस, गंध, स्पर्श, शब्द आदि विषयों को सुख का कारण मानकर उनका मन ही मन चिंतन करने से योगी पुरुष की भी विषयों में आसक्ति हो जाती है। आसक्ति से भोग की कामना उत्पन्न होती है। भोग की कामना में बाधा उपस्थित होने पर क्रोध और उसे कार्य अकार्य विचार करने की बुद्धि अर्थात ज्ञान का लोप हो जाता है। ऐसे सम्मोह से स्मृति का भ्रम हो जाता है, अर्थात इंद्रियों को जय करने के प्रयत्नों से अनुसाधन च्युत हो जाता है। स्मृति का भ्रम होने पर बुद्धि का नाश अर्थात आत्मज्ञान मूलक अनुशीलन का विनाश हो जाता है। अंत में बुद्धि का नाश होने पर सर्वनाश हो जाता है। यहाँ सर्वनाश का अभिप्राय विषय भोग में निमग्न हो जाना है। तात्पर्य यह कि श्री भगवान का आश्चर्य आश्रय ग्रहण नहीं करने से दूर निवार दुर्निवार मन को जीतना असंभव है। वह अवंशीभूत मन ही घोर अनर्थ की जड़ है। अतः मन को वंशीभूत करने के इच्छुक पुरुषों को अवश्य ही भगवान की आराधना करनी चाहिए। जीव मात्र का यही प्रधान और एकमात्र मात्र कर्तव्य है। हरे कृष्ण।
तो जैसा कि श्लोक में बताया गया, ये हमने पढ़ा भी है सेकेंड चैप्टर में, इसको ज्यादा हम इलेबोरेट नहीं करेंगे कि इसमें भगवान कैसे बोलते हैं कि जो हमारे दुख का मेन कारण है काम, ये कैसे उत्पन्न होता है, डिजायर्स के द्वारा, है ना। जब हम किसी चीज पे ध्यान केंद्रित करते हैं, ध्याय तो, है ना, जब किसी चीज पे हम बार बार ध्यान केंद्रित करते हैं तो ध्यायते विषयान पुंस संगस्त उपजायते, ध्यान देने से हमारा संग उत्पन्न होता है और फिर हम उस विषयों में लग जाते हैं, है ना, यानी चिंतन करते हैं। चिंतन करना, डिजायर्स, है ना, काम, काम की वासना कैसे होती है, संकल्प पूर्वक होती है, है ना, determine to fulfil our desire, तो डिटर्मिनेशन ऑफ डिजायर यहाँ पे वर्क करना है तो काम जो है वो चेक हो जाएगा। तो ये कैसे होता है, काम को केवल प्रेम, प्रेम से ही ठीक किया जा सकता है, क्योंकि ये इसका विकृत रूप है और किसी से भी चेक होता नहीं काम, है ना, और अलग-अलग फॉर्म में हमारे पास आता है। तो इससे क्या होता है, लास्ट में जो सीक्वेंस है हम जानते हैं, काम से क्रोध होता है, क्रोध से मोह होता है, मोह से स्मृति भ्रम हो जाता है, और स्मृति जब हमारी भ्रमित हो जाती है तो हम इंटेलिजेंट डिसीजंस नहीं ले पाते हैं। और क्या हो जाता है, बुद्धि का नाश अगर किसी जीव का हो गया तो वो जो है वो पूरा नाश कर लेता है। जैसे कि एग्जाम्पल है कि जैसे क्रोध जब होता है तो क्या हम सबकी एक है कि क्या होता है हमारे क्रोध में हम जो है ऐसे डिसीजंस लेते हैं जो कि बिल्कुल ही गलत होते हैं, है ना। जैसे क्या हुआ कि एक बार, अ, जो, अ, विदेश में एक कपल रहते थे और मल्टी स्टोरी बिल्डिंग थी, वहां पे वो रहते थे। तो उनमें लड़ाई होने लगी, लड़ाई होने पर दोनों पति पत्नी में इतना आर्ग्यूमेंट होने लगा तो पति जो है बहुत गुस्से में हो गया और उसने क्या किया, अपने बेटे को उठाया और सोचा कि जस्ट मैं उसको बालकनी में से खड़ा करता हूँ बेटी को, अपनी पत्नी को डराने के लिए, तो वो ऐसे हो जाए। उसने बालकनी में मैं फेंक दूंगा इसको, you know ऐसे लाइक दैट। समहाउ उसका जो हाथ है वो स्लिप हुआ क्योंकि छोटा सा बच्चा था, और वो पूरा नीचे फोर्टीन माला से गिर गया। जब वो गिर गया तो वो, वो एकदम मतलब उसको समझ में नहीं आता वो क्या हो रहा है। तो उसकी वाइफ ने जब देखा तो वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाई और अपने बच्चे को बचाने के लिए वो भी उसके पीछे कूद गई। अंडरस्टूड? और दोनों डेथ, डेथ हो गया। और इस विजन को सामने वाले टावर में एक बूढ़ा कपल जो है वो देख रहे थे, और वो देख रहे थे लेकिन वो कर क्या कर सकते हैं, उनको देख के उन दोनों का इमीडिएट हार्ट अटैक हो गया। ये होता है क्रोध, बुद्धि नाशा प्रणश्यति। इसलिए कहा जाता है जब क्रोध होता है तो थोड़े देर के लिए शांत हो जाना चाहिए, और जो उससे क्या होता है हम सही डिसीजंस ले पाते हैं।
ठीक है ना। तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये, ये जो है एक एग्जाम्पल के सामने, तो आप यहाँ तक हम कर लिए थे। इसे अतः मन को वशीभूत करने के इच्छुक पुरुषों को अवश्य ही भगवान की आराधना करनी चाहिए, क्योंकि मन को कभी भी जीता नहीं जा सकता। इस काम को आप कभी नहीं जीत सकते, केवल भगवत भक्ति करने से ही ये काम जो है प्रेम में परिणत हो जाए, है ना। अभी काम कहाँ लगा, हमारा प्रेम कहाँ लगा हुआ, विकृत रूप हो गया, इसलिए शरीर और शरीर से संबंधित चीजों में लगा हुआ है, है ना। और भगवान के साथ ड्यूटीफुल संबंध हम कर रहे हैं। लेकिन जब इसमें सही ज्ञान आ जाता है, दिव्य ज्ञान मिल जाता है, तो हम ऑपोजिट धीरे धीरे करने लगते हैं, क्योंकि हमारे अंदर सुप्त कृष्ण प्रेम है, ऑलरेडी है। लेकिन ये करने के लिए एक बहुत एक्सपर्ट गुरु की जरूरत है, दक्ष गुरु की जरूरत है। तो परंपरा में जो गुरु होते हैं, जो दक्ष गुरु होते हैं, वो होने चाहिए। और साथ में कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए, अ गुड लिसनर जो है वो उनका शिष्य होना चाहिए, सुंदर सही से श्रवण करने वाला शिष्य होना चाहिए। जो सही श्रवण करता है वो चार चीजें करता है, श्रवण, मनन, निधिध्यासन और प्रचार। ये चारों काम में वो एक्सपर्ट होता है, तब वो श्रवण कंप्लीट होता है। तो ये सब जो चीज है, गुड लिसनर जो है, ये कॉम्बिनेशन गुरु के साथ जब होता है, प्रमाणिक गुरु के साथ, it's give wonderful examples, wonderful results, है ना। तब हम जीवन की वास्तविक अवस्थाओं में पहुंच सकते हैं, अदरवाइज और कोई उपाय नहीं। इसलिए देखिए रूप गोस्वामी जो है, पहले हमें स्थू-, सूक्ष्म, सॉरी, स्थूल शत्रुओं के बारे में बताया, उसके बाद सूक्ष्म शत्रुओं के बारे में वो हमें बता रहे हैं, है ना। फिर बता रहे हैं नेक्स्ट है असत चेष्टा रूप कष्टप्रद भयंकर पाश। पाश कैसा है? ऐसा नहीं कि कोई छोटा सा रस्सी का फंदा में खींच रहा है, ये पाश बहुत भयानक है। इसके जब गले में वो डल जाता है हमारे, तो हम तिलमिला जाते हैं, है ना। और असत चेष्टा रूप में जो ये हमें बहुत कष्ट देते हैं, जो षट रिपुओं की कुचेष्टा रूपी कष्टप्रद भयंकर रस्सियां द्वारा हमारा गला बांध दिया जाता है। आप देखो हम कैसे छटपटाते हैं, कैसे डिप्रेशन में रहते हैं अपने, है ना, कैसे कैसी अवस्था हमारी हो जाती है ना। हम सबसे प्रेम करते हैं, लेकिन हर लोग, हर लोगों से हम केवल लताड़े खाते हैं और अंदर तक जलन उत्पन्न होने वाले दुख को प्राप्त करते हैं। आप सबका एक्सपीरियंस है लाइफ में, है ना। एकदम अंदर तक आपको हिला देगा। ये ऐसा वैसा फंदा नहीं होता है, ये अंदर तक भयानक पाश है। ये हमें दुख देता रहता है, लेकिन आसक्ति के कारण हम इसको छोड़ नहीं पाते। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया ना, वो पैसे वाला एग्जाम्पल, देख रहे हैं वो हमें लूट रहे हैं, लेकिन हम उन्हीं के प्रति आसक्त। फिर तुम्हें किसको पुकारना है? बका भिदा वतमर गणे।
है ना। जो बकासुर है, बकासुर जो है कपट, डिसाइड का मूर्तिमान रूप है, है ना। डिसाइड जो होता है उसका मूर्तिमान रूप है बकासुर। तो बकासुर जो होता है वर्तमान यानी पथ, यानी अर्थात कृष्ण प्रेम का अनुशीलन करने वाले पथ, प यानी पालन और रक्षक यानी वैष्णव जन, यानी भगवान और उनके भक्तों को बुलाना चाहिए, पुकारना चाहिए। कैसे? खाली बकासुर कृष्णा, बकासुर को माने ले कृष्णा मुझे बचा ले, ऐसे नहीं, चिल्लाना है पूरे हृदय जोश के साथ अंदर से, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। पूरे रोम हिल जाने चाहिए जब हम हरे कृष्णा चैंटिंग कर रहे हैं। पूरा, पूरे सामर्थ्य लगाना होगा हमें, सब कुछ लगाना होगा, मन लगता नहीं है फिर भी लगाना होगा, है ना। तो जब हम तेज बोलते हैं तो मन की आवाज भी सुनाई नहीं देगी। <laughs> इसलिए कातर भाव से रो रो कर पुकारना है। बकासुर का वध करने वाले, कपट को केवल भगवान ही हटा सकता है, है ना। तो कपट का क्या मतलब होता है कि व्यक्ति जो है वो कपट वेश धारण करता है, श्री राम महाराज कहते हैं, है ना। और शिव जैसे राक्षस की प्रवृत्ति रखता है, मायावादी, ऊपर से डिवोटी का ड्रेस धारण करके आ जाएगा, ये होती है कपट। अपने हम ब्राह्मण कुल में, हम द्विवेदी हैं, मथुरा में ही पैदा हुए थे, है ना। क्यों? क्योंकि हमें चीट करना है ना उनको। तो हम सोचते हैं अरे अरे ये तो मथुरा के भक्त, भगवान के भक्त के घर से हैं, ये जो बोल रहे हैं बिल्कुल सही बोल रहे हैं। <laughs> तो समझना पड़ेगा, ऐसे कपट होता है, ऐसे ही हम कपट करते हैं, है ना। तो ये सब चीजें हैं। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि बकासुर का विनाश करने वाले कृष्ण के प्रेम अनुशीलन पथ के रक्षक एवं पालक वैष्णव जन को भी, है ना, भगवान को और भगवान के शुद्ध वैष्णव जन जो है उनसे हमेशा रो रो कर कातर पूर्वक स्वर में प्रार्थना करनी चाहिए, क्योंकि वो महाबलवान होते हैं। वो वैष्णव का मतलब होता है to guide us, to guard us, sorry, guide and guard us both. Vaishnav guard कर सकते हैं, है ना, क्योंकि वो, वो भगवान के द्वारा प्रोटेक्टेड रहते हैं, उनके पास बल होता है, निर्भय रहते हैं, है ना, उनको चिंता नहीं होती है, वो समझ गए they we are not this body. उन्हें किसी भी परिस्थिति जहाँ हमारा दिमाग शून्य हो जाता है, बिवाल्डर हो जाते हैं, वो बिल्कुल धीरे रहते हैं, है ना। तो वो वैष्णव जन जो है हमारी मदद कर सकेंगे। तो यहाँ पे रामानुजाचार्य जो है प्रार्थना करते हैं, है? क्या है? प्रहलाद नाद पराशर पुंडरिक व्यास अमरीश शुक शौनक भीष्म दालाभ्यान रुक्माणे द्रोण विभीषण फाल्गुना।
दीन पुण्यानिधाम परम भावान नमामि। ये पद्यावली से लिया गया है। तो ये महा, महाभागवत भक्त हैं, इनको पुकारना है। कौन कौन है, कोई पढ़िए।
मैं प्रहलाद, नारद, पराशर, पुंडरीक, व्यास, अम्बरीश, शुक, शौनक, भीष्म, दालभ्य, रुक्मा, अंगद, उद्धव, विभीषण और अर्जुन प्रभृति पुण्य आत्मा परम महाभागवतों को नमस्कार करता हूँ। भक्त निष्ठ सर्व श्री सर्वज्ञ नामक भक्त कवि भक्तों की स्थिति का वर्णन करते हुए कहते हैं। हाँ।
तत्र सरिता पतिम चुलुकवत खदोत वद्राकरम मेरु पश्यन्ति लोष्टवत किम परम भूमे पति भृतवत चिंतारत चयम शिला शल्यकलवत अद्भुत ध्रुवम काष्ठवत संसार तृणाराशिवत किम परम देहम निज भार भारवत। ये गुरु महाराज जी श्लोक बोलते हैं। हम्म।
हे भगवान, तुम्हारे भक्त समुद्र को वो चुल्लू के समान, सूर्य को ख खा घोत के समान और सुमेरु पर्वत को मिट्टी के ढेल के समान, सम्राट चक्रवर्ती को तुच्छ सेवक के समान, चिंतामणि को ढेर को पत्थर के टुकड़ों के समान, कल्प वृक्ष को साधारण लकड़ियों के समान और संसार की तृण राशि के समान देखते हैं। और अधिक क्या कहे, आपके वियोग में उनका अपना शरीर भी भार सा प्रतीत होता है। श्री मा
देख रहे हो, जो चीजें हमारे लिए आसक्ति हैं वो उनको तुच्छ समझते हैं, तो वो लोग हमारी मदद कर सकते हैं ना, बिकॉज ही उनका जो परसेप्शन कहाँ लगा हुआ है, भगवान के प्रेम में लगा हुआ है, इसलिए शरीर भी भार भार रूप रहता है। अभी समझ रहे हैं? तो जिनकी आसक्ति सही लगी है वो हमें गाइड कर सकते हैं, वो हमें रक्षा कर सकते हैं। यस, श्री माधव सरस्वती जी और भी स्पष्ट करते हैं। इसमें एक और पद्यावली है, मीमांसर जरा मलिन मदृशाम तावत धीरीश्वरे गरोदक कुतर्कर कर कर साधियाम दुरेपि वार्ता हरे जानो तोपि न जानते श्रुति सुख श्रीरति संगार कृते सुस्वादु परिवेश यत्यायी रसम गुबी न दबी स्पृशेत। हम्म।
केवल कर्मकांड प्रतिपादक मीमांसा दर्शन रूप धूलि से जिनका ज्ञान चक्षु अत्यंत मलिन हो गया है, उनकी बुद्धि भगवान में नहीं लग सकती।
हम्म। हम्म, इसका मतलब क्या हुआ, जो मीमांसक दर्शन होता है उसमें जो लोग लगे रहते हैं वो केवल कर्मकांड में ही, वो मतलब किसी भी चीज को देखेंगे उसमें कर्मकांड को अल्टीमेट गोल बताने वाले, तो उनकी बुद्धि भगवान में कैसे लगेगी?
गर्व ही अंतिम पद है।
वो तो भगवान से कुछ चाह रहे हैं ना, सकाम भक्ति कर रहे हैं ना, तो वो शुद्ध भक्ति को कैसे समझेंगे? वो कभी समझ नहीं सकते। तो आप अगर उनसे पूछेंगे तो वो आपको वहीं तक लेके जाने वाले, इसलिए प्रसंग नहीं चाहिए। वो कुबुद्धि है, कर्कश होते हैं, कुतर्क कर रहे हैं।
जिनका ऐसे कुत्त क्रोध, जिनकी बुद्धि कर्कश हो गई है, श्री हरि की कथा तो उनसे बहुत ही दूर है, अर्थात उनको हरि चर्चा सुहाती ही नहीं है।
हम्म।
वेद
पांडित्य।
वेदज्ञ पंडित जन भी श्री कृष्ण में आसक्ति न होने से जानते हुए भी वेदों को वास्तविक तत्वों से इस प्रकार नहीं जान पाते, जैसे बड़ी भारी द्रवी कलक्षी सुस्वादु रसों की रसों को परोसती हुई भी उस मधु मधुर रस के स्वाद में वंचित हो, रहती है।
हम्म।
श्री हरि भक्ति सुधोदय ग्रंथ में सत्संग में ऐसी ही महिमा का वर्णन किया गया है।
हम्म। यस्य सत्संगति पुंसो मणिवत् स्याद् स सद्गुणा स्वकुल दर्ये ततो श्रीमान सो यूथानेव संश्रेत।
दृष्टांत के द्वारा सजातीय संग का प्रभाव दिखलाता है, जैसे को गुण हाँ, सम
समीपवर्ती यानी निकट में अगर कोई स्फटिक मणि है उसके समीप जो भी चीजें रहती है उसका प्रतिबिंब उस पर दिखाई देता है। उसी तरह संग, जैसे भक्ति रसामृत सिंधु में एग्जाम्पल दिया गया ना इसका, स्फटिक मणि है ना, उसमें क्रिस्टल का एग्जाम्पल दिया गया है। क्रिस्टल जो होता है उस पर अगर आसपास का कोई कलर रहेगा, कोई चीज रहेगी तो उसका प्रतिबिंब उस पर पड़ता है, रिफ्लेक्शन पड़ता है, यानी एसोसिएशन का फर्क पड़ता है। उसी तरह से जैसा संग होता है वैसा हमारे ऊपर रंग चढ़ता है, इसलिए association is very important. Yes,
समपर्वती वस्तुओं का गुण रंग स्फटिक मणि में प
प्रतिबिंबित होता है।
हाँ, इसी प्रकार जिसके सहित जिस व्यक्ति का संग होता है उस व्यक्ति में संगी व्यक्ति के सभी गुण आ जाते हैं। इसी इस
हम्म, ये बिल्कुल सही बात है ना, जिसका हम एसोसिएशन करते हैं वैसा गुण हमारे अंदर आने लगता है। This is very important to associate. और एसोसिएशन का क्या मतलब होता है? एक दूसरे के सामने खड़े होकर मिलना जुलना, विचारों का आदान प्रदान जब होता है, इमोशंस का जब आदान प्रदान होता है तो उसको संग कहते हैं, है ना। इवन हम किसी पर क्रोध करते हैं,
मतलब इंस्ट्रक्शंस जो मिलती है उनको मानना भी तो होगा ना माता जी।
हाँ, तो विचारों का आदान प्रदान होता है ना।
इंस्ट्रक्शंस।
इंस्ट्रक्शन को कैसे माने? विचार का आदान प्रदान, वो बोल रहे हैं ना, आप सुन रहे हैं, विचारों का आदान प्रदान, इमोशन एक्सचेंजेस, ये सब संग होता है, है ना। जैसे आप किसी पर क्रोध कर रहे हैं और वो मायावादी है तो आप उसको, आप पर्सनल हो रहे हैं, अभी वो कुछ कहेगा तो आपको लगने वाला है। ध्यान दीजिए ये सब चीजें, ऐसा नहीं कि बहुत प्रेम ही ये सब कुछ होता है। क्रोध भी आपको इमोशन है, इमोशन एक्सचेंज नहीं होते। इसीलिए भक्त, भक्त लोग जो होते हैं, कभी कोई गलत परिस्थिति होती है, कोई आलोचना करते हैं, वो क्या रहते हैं, धीरे रहते हैं, क्योंकि वो जानते हैं ये व्यक्ति अज्ञानी है।
हम जब एक्शन और रिएक्शन करते हैं तो उस व्यक्ति का संग कर रहे हैं, प्रभाव पड़ेगा, फिर वो बहुत दिनों तक याद नहीं रहे। देखिए कितना इमेजेस जिनके, जिन पर आप क्रोध किए हो, याद करिए, उनकी, उनकी गलतियों को आज तक आप भुला नहीं पाए हो, है ना, या उनके एसोसिएशन से जो चीजें सीखते हैं हम वो भुला नहीं पाते हैं। उसका रीजन क्या है? <laughs> इमोशनल एक्सचेंजेस हुए हैं ना, इसलिए, है ना, खाली प्रेम नहीं क्रोध भी हो, तो इमोशन एक्सचेंजेस नहीं करने चाहिए, ऐसा होता है। हम्म,
इसलिए अपने कुल की समृद्धि के लिए बुद्धिमान व्यक्ति को सजातीय सत्पुरुषों का ही संग करना चाहिए। सारांश है कि ज्ञान, वैराग्य, योग और तपस्या आदि से हृदय की मलिनता दूर होती नहीं होती, परंतु दंभहीन वैष्णवों के संग के प्रभाव से उनकी कृपा होने पर हृदय सहज ही संपूर्ण रूप से निर्मल हो जाता है। अरे
अब समझ में आ रहा है, हृदय अगर आपको निर्मल करना है, काम मुक्त करना है और काम के जो बाकी एलिमेंट से मुक्त करना है, तो अगर आप ज्ञान लेंगे तो होगा नहीं, और वैराग्य लेंगे तब भी नहीं होगा, सब कुछ छोड़ देंगे, है ना, पति का घर छोड़ के हम घर आ जाते हैं, होगा नहीं कुछ। ज्ञान लेने पर भी कुछ नहीं होगा। आप बहुत अरे मेडिटेशन करते हैं, योग करते हैं, कुछ नहीं होने वाला है। और बहुत तपस्या करने लगेंगे तो वो भी होने वाला कुछ नहीं। इससे हृदय की मलिनता नहीं, काम वहीं का वहीं रहेगा। You understood the point? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। हम जनरली यही रिएक्शंस देते हैं ना, जब हम सजातीय संग करेंगे और जब गुरु को सुनेंगे, उनके हिसाब से जब हम चलना शुरू होते हैं, तब ये हृदय में जो काम है ना, इसकी गांठ खुलती है। क्यों? क्योंकि वो क्या देते हैं गुरु? दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित। वो दिव्य ज्ञान देते हैं। वो ज्ञान के कारण, उस ज्ञान के बल पर जब हम चलते हैं और वो जो अनुभवी हैं और उनके साथ, गुरु के साथ जो और अनुभवी भक्त हैं जो कि पालन कर रहे हैं, उनके संग में, सजातीय संग में रहते हैं, तो व्यवहार में हमारे चेंजेस, हमारे संस्कार में चेंजेस और काम की गांठ पर वार होता है। इसीलिए जैसा iskcon में आने के बाद लोगों के आंसर्स मिलते हैं, डाउट क्लियर होते हैं, अच्छे भक्त की तरफ बनते हैं, अच्छे अच्छे बहुत बड़े बड़े दुष्कर्मी पापी भगवान के भक्त बनते हैं। क्यों? भगवान की भक्ति के कारण। समझ में आ रहा है? आप ज्ञान के माध्यम से, वैराग्य के माध्यम से, योग के माध्यम से या किसी तपस्या के माध्यम से आप सोचेंगे कि आपके हृदय में जो ये गंदगी है दूर हो जाएगी, भूल जाइए।
और आप देखते हैं ना समाज में हमें यही इसी इन्हीं विधियों के द्वारा इस सोचते हैं कि हमारी काम जो है दूर हो गया। <laughs> कितना डिफिकल्ट है देखिए, है ना? ऐसा आप समझ रहे हैं? अब समझ में आ रहा है कि संग कितना इंपॉर्टेंट है और सही संग कितना दुर्लभ है। इसलिए याद है रिट्रीट में सच्चिदानंद प्रभु क्या कह रहे थे कि मैं संग लेने के लिए इतने इतने किलोमीटर दूर तक जाता हूँ, आपको तो मैं संग दे रहा हूँ बैठे बैठे, और आप आके क्लास में सो रहे हैं। ऐसे ही बोल रहे थे ना सच्चिदानंद प्रभु। तो हमारे अंदर लौल्यम नहीं है, you understand. तो ये सब चीजें जो है बहुत इंपॉर्टेंट। परंतु दंभहीन वैष्णव होते हैं, उनके अंदर दंभ नहीं होता है, इसीलिए वो भगवान की भक्ति कर पाते हैं, उनका हृदय निर्मल रहता है, उनके संग से हमारा हृदय भी निर्मल हो जाएगा। ईगो छोड़ना पड़ेगा, फॉल्स ईगो, रियल ईगो लाना पड़ेगा, और वो रियल ईगो हमें देते हैं। क्लियर है? तो ये इस श्लोक का मीनिंग है, ठीक है। तो ये शॉर्ट में मीनिंग था। इसके बाद जो है हम एक वैष्णव सॉन्ग जो है वो, जो कि भक्ति विनोद ठाकुर ने लिखा है, बहुत सुंदर लिखा है और ये काफी अच्छा, अच्छा और बड़ा सॉन्ग है। ये भी सॉन्ग जो है बहुत अच्छा है, आइए देखते हैं। यस, मैं पढ़ती हूँ, इंग्लिश कोई पढ़ेगा। भक्ति विनोद सा-, सा-, ठाकुर ने इसी पर सॉन्ग लिखा है। क्या है? काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर सभा, जीवेर जीवन पत बसी, असत चेष्टा राजू फंसे, पति केरे धर्म नासी, परन लिया करे काशा कासी, कसा कसे।
Desire, anger, greed, bewilderment, intoxication, and pride are six enemies that wait on the path of a soul's journey of life. They have loves which pull that soul so he split from righteousness, dharma, uh, and performs unscrupulous activities, asat cheshta. These enemies pull tightly to drag away one's life.
हम्म, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा है दे हैव लेसूज। लेसूज मीन्स क्या होता है? फंदा। तो ये जो लो, ये जो काम है, क्रोध है, मोह है, मद, मद, मत्सर है, ये जो छह एनिमी है, ये हमारे भक्ति के पाथ में बाधा है। क्यों? क्योंकि इन सबके पास फंदे होते हैं, है ना। और क्या करते हैं, ये हमें पुल कर लेते हैं। दैट सोल ही सिप फ्रॉम द राइटियस, यानी धर्म के पथ से हमें विमुक्त, विमुक्त कर देते हैं। इन सब के पास फंदे होते हैं और बहुत डेंजरस फंदे होते हैं। Okay, and perform unscrupulous activities, यानी असत चेष्टा। यही जो ची-, यही जो लोग हैं, यही एनमी जो डिजायर्स है हमारी, रॉन्ग डिजायर्स, असत चेष्टा होती है। इसके कारण कि-, किसके कारण होती है हमारी असत चेष्टा? प्रजल्पम क्यों करते हैं?
बैड एसोसिएशन के कारण, डिजायर्स के कारण, है ना, और पिछले जीवन में जो सिंफुल एक्टिविटीज होती है उनके कारण हम ये सब करते हैं। तो ये एनिमीज जो है हमें क्या करते हैं, pull tightly to drag away our life, हमारी लाइफ को जो है वो करते हैं। इसीलिए बोलते हैं ना, जैसे सब कुछ आ जाता है, हम सोचते हैं क्या हम धन कमा लें उसके बाद हम भक्ति कर लेंगे, है ना। लेकिन हम देखते हैं हम धन, धन कमा लेते हैं लेकिन हमारे तीस साल तो निकल गए, precious thirty years we have lost, है ना। तो धन कमा के क्या हमें सुख मिल रहा है? देखते हैं हमको वो सुख नहीं मिल रहा है। क्यों? क्योंकि आत्मा का नरिशमेंट तो हुआ ही नहीं। आत्मा का नरिशमेंट होना बहुत जरूरी है। इससे जैसे ही भक्ति मिले तुरंत करना चाहिए। तो मना तुम्ही धारा वाक्य मोर एई सब बत पड़ा आसित दूर निर्वार वाख्याना गृहे करे जोरा। O heart, please seriously consider my word. These highway robber, है ना, ये जो लुटेरे हैं, हाईवे रॉबर, हाईवे रॉबर्स का मतलब कहते हैं लुटेरे। They are incredibly difficult to resist. ये हमारे मतलब बचाने से नहीं बचेंगे। Thus whenever they surrounded and attack you, अगर आपको जब ये अटैक करें सब मिलकर गैंग में, और ये कैसे हैं, अगर आप श्लोका देखेंगे तो उसमें लिखा, लिखा था कि ये हमारे ही शत्रु हैं, हमारे द्वारा जो उत्पन्न काम है ये गैंग है। ये भी समझिए, ये गैंग बाहर से नहीं आता है, ये हमारे द्वारा ही उत्पन्न है, ठीक है ना। तो क्या करना चाहिए जब ये आए तो हमें क्या करना चाहिए, करे किछु ना करिए, वैष्णवेरे नाम लिए, फुलकारिया दक उच्चारया, बकासुर सेई गने, कृपा करे निज जने, एते करे उद्धार तो माया। Do nothing else, just utter the name, है ना, लाउडली हमें बोलना है। बकासुर का वध करने वाले हे कृष्ण, हे भगवान के भक्तजन, कृपया मेरी रक्षा कीजिए, मुझ पर दया कीजिए, मुझे काम ने ग्रस्त कर लिया है, क्रोध ने ग्रस्त कर लिया है, मोह ने, मद और मत्सर ने ग्रस्त कर लिया है, कृपया मुझे बचाइए, कृपया मुझे बचाइए। लाउडली चैंटिंग करना चाहिए, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। ये गुह्य मंत्र आपने मिल गया है, आपको हर समय ये हेल्प करेगा। ये शाउटिंग द मंत्र, जब कुछ नहीं काम करे, दिमाग बुद्धि काम नहीं करे, you know that you are doing wrong thing, just chant Hare Krishna, Krishna will protect you, है ना। तो बता पादे छाड़िए जने, असत चेष्ट रजु गने, दिया गने करी बंधन, प्राण वासु गत पर रूप रघुनाथ होए, करा भक्ति विनोद रक्षण। These six horrible enemies had tied me up and tightened the noose of unscrupulous activities around my neck. है ना, इनके कारण मैं क्या कर रहा हूँ, सिंफुल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो चुका हूँ। My life breath has almost left me.
मेरे प्राण भी अब निकलने वाले हैं, है ना, इन्होंने फंदा बांध के मुझे खींच रहे हैं और ये मुझे मार डालेंगे और मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ। हे रूप रघुनाथ, हे षट गोस्वामी, कृपया मेरी रक्षा कीजिए, कृपया मेरी रक्षा कीजिए। इस तरह से भक्ति विनोद ठाकुर कह रहे हैं हमें पुकारना चाहिए, है ना, और हमें और कुछ नहीं कर सकते <laughs> है ना। तो don't become, don't become smart and think that you can solve this problem. Become helpless and cried out for Krishna. Understood the point? समझ में आ रहा है कि हमको ये लगता है कि हम काम से विजय प्राप्त कर लेंगे। पहले तो ये भ्रम आप दूर कर दीजिए, <laughs> हम नहीं कर सकते, है ना। लेकिन हम भगवान को अपनी डिजायर बता सकते हैं, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे ये नहीं चाहिए। तो ये हम कैसे बताएंगे? इन डिजायर्स को न भोग कर, है ना। जब हम प्रयास करते हैं इंद्रिय संयम करके भगवान के इंद्रियों से भगवान की सेवा की तुष्टि जो प्रयास करते हैं, ये प्रयास देखकर भगवान हेल्प करते हैं। जिसके इन-, अंदर से रहता है मुझे नहीं चाहिए लेकिन मैं कर नहीं पा रही या कर नहीं पा रहा है ना, मैं, मैं फैमिली अटैचमेंट से निकल नहीं पा रहा, इन अटैचमेंट के कारण आध्यात्मिक चीजों को छोड़ता चला जा रहा हूँ, छोड़ती चली जा रही हूँ, कृपया मेरी रक्षा कीजिए, ये अपॉर्चुनिटीज मैं छोड़ू नहीं, मैं अपॉर्चुनिटी छोड़ू नहीं। srila prabhupada की जय। सुंदर था श्लोका। इसमें जो कमेंट्रीज हैं it is also very very good, लेकिन अभी समय बहुत ज्यादा हो गया है तो नेक्स्ट क्लास में हम कमेंट्रीज देखेंगे, है ना, शिवराम महाराज की। इस, इससे हमें ये सब पॉइंट समझने में मिलेगा, क्योंकि अभी हमने बहुत ओवरलुक, ओवर ओवर ऊपर ऊपर से डिस्कशन किया है, अंदर से समझ में नहीं आएगा। और ये श्लोक थोड़ा सा डेप्थ में जाना चाहूंगी ताकि इसमें हमें थोड़ा सा कुछ कुछ समझ में आए, है ना। और बहुत सुंदर शिवराम महाराज हैं, भक्ति विज्ञान महाराज हैं और उर्मिला माता जी हैं, उन्होंने बहुत सुंदर एक्सप्लेनेशन दी है और उसमें बहुत सुंदर सुंदर पिक्चर्स हैं। तो मैं चाहूंगी राजेश्वरी कभी बुक आ जाए उनकी तो वो, वो पिक्चर्स को इलेबोरेट करें, तो बहुत सुंदर पिक्चर्स है इसमें। तो अच्छा है फाइव वर्स का दिखा सकते हैं, देखो ये पिक्चर, हम्म, देख रहे हो कैसे ये शत्रु आते हैं और हमें पकड़ लेते हैं, हाईवे रॉबर्स। और कौन कौन से देखो ये सब, एंगर, एनवी, देखो कितना सुंदर पेंटिंग है ना, है ना, ग्रीड, अभी देखो इल्यूजन, भ्रम, है ना, फिर लस्ट, सबके हाथ में फंदे हैं, देख रहे हैं आप, और मैडनेस, है ना, और कैसे हमारे ऊपर आक्रमण करते हैं, देखिए।
अब मजे की बात, हम उन, उन्हीं को प्रोटेक्ट करते हैं। <laughs> है ना। फिर क्या होता है, ये देखिए, जब हम हेल्प के लिए कॉल करते हैं तो क्या होता है, देखिए देखिए ये बकासुर का वध करने वाले मैसेंजर आ गए, श्रीमती राधा रानी की मंजरियाँ आ गई, रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी, देखिए। और कहाँ गए वो लोग, भाग गए। तो कैसे आते देखिए, गुरु के रूप में आते हैं, हमें इंस्ट्रक्शन देते हैं, वेद का ज्ञान देते हैं, जिससे हमारे जो जो है सारे जो लस्ट कामनाएँ जो बहुत गहरी होती हैं, you know, जानते सुनते हम काम करते हैं, इतना भयानक होता है ना, लस्ट को निकाल पाना बहुत मुश्किल। और ये देखिए जंजीरें कैसी होती हैं, अनेक जन्मों के अपराध हमारे पाप कर्म होते हैं, उनसे ये जकड़ा होता है। ये इतना आसान नहीं है जो हमारे आसपास पति और बच्चे बन के घूम रहे हैं, माता पिता <laughs> शरीर, ये इतना आसान नहीं। देखिए यूनिया देख रहे हैं <laughs> लेकिन कैसा लगता है, इससे तो हम निकल जाएँगे, हमें कोई, हमें बच्चों से हमें कोई अनुराग नहीं। फिर देखिए ये बकासुर का वध करने वाले भगवान श्री कृष्ण है, है ना। हरे कृष्णा हरे कृष्णा। और ये सब क्या है, इन स्कॉलर लोग जो पढ़ते हैं पढ़ाते हैं, इनसे कुछ नहीं हो सके, पढ़ा था ना, कुछ नहीं कर सकते। अभी देखो ये क्रिस्टल है, जब इनका एसोसिएशन करते हैं तो इनकी रिफ्लेक्शन हमारे ऊपर आएगी। ओके, हरे कृष्णा। srila prabhupada की जय।